हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel India Study Learn में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों बताया गया कि बचे 190 करोड़ रुपए पर दोस्तों फिलहाल अभी रोक लगा दी गई है। वही दोस्तों दूसरी ओर ये भी बताया कि सामान्य वर्ग के सभी छात्र छात्राओं को दोस्तों स्कॉलरशिप नहीं देने की बात कही है। साथ ही दोस्तों ये भी बताया अगर दोस्तों आपका दोस्तों स्टेटस में स्कॉलरशिप स्टेटस में दोस्तों किसी भी प्रकार का संदेहास्पद डाटा पेंडिंग बताता है दोस्तों, कल 4 मार्च तक आखिरी टाइम है दोस्तों, आप उनका हार्ड कॉपी ले जाकर के आप समाज कल्याण विभाग में जमा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हम आपको विस्तार पूर्वक न्यूज आपको बताते हैं। साथ ही दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो नीचे दिए हुए लाल रंग वाले सब्सक्राइब वाले बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल वाले आइकन के घंटे को बजा के ऑल नोटिफिकेशन पे, जी हाँ दोस्तों ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिए ताकि दोस्तों ऐसे स्कॉलरशिप से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप तक सबसे पहले जरूर पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों आपको फटाफट बताते हैं। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों में और व्हाट्सएप ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा फैला दीजिए ताकि उन लोगों को भी मालूम चल सके। दोस्तों यहाँ पे देखिए साफ साफ बता दिया 1.60 लाख सामान्य छात्रों की शुल्क भरपाई के लिए वित्त विभाग से मांगी अनुमति। उसके बाद बताया जा रहा है कि समाज कल्याण विभाग के पास इस मद में बचे हैं 190 करोड़ रुपये। उसके बाद यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि समान कल्याण, सामान्य कल्याण विभाग ने शुल्क भरपाई योजना में छूटे सामान्य वर्ग के 1.60 लाख छात्रों को भुगतान के लिए वित्त विभाग से अनुमति मांगी। इस मद में विभाग के पास 190 करोड़ रुपए बचे हैं। वित्त विभाग ने बिना अनुमति राशि के वितरण पर रोक लगा दी है। देख पा रहे दोस्तों, बिना अनुमति के दोस्तों उन्होंने अभी तक रोक लगा दी है। उसके बाद दोस्तों बताया जा रहा है कि प्रदेश में छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति योजना के तहत अभी तक 6.90 लाख विद्यार्थियों को 609 करोड़ रुपए का भुगतान कर दिया गया है। यह भुगतान 2 अक्टूबर और 26 जनवरी को किया गया था। उसके बाद देखिए दोस्तों बचाया, बताया जा रहा है रिकॉर्ड के अनुसार योजना में इस वर्ग के कुल 8.50 लाख विद्यार्थी पात्र मिले हैं। 1.60 लाख पात्र छात्रों को लाभान्वित किया जाना अभी बाकी है। विभाग के पास इस मद में अब भी 190 करोड़ रुपए शेष हैं। उसके बाद बताया जा रहा है कि समाज कल्याण अधिकारियों का कहना है कि इस राशि से 1 लाख और विद्यार्थियों को भुगतान हो सकता है। इस बारे में 24 फरवरी को वित्त विभाग के संयुक्त सचिव केशव प्रसाद ने समाज कल्याण विभाग को एक पत्र भेजा। इसमें कहा गया है कि अवशेष धनराशि का आहरण वित्त विभाग की सहमति से किया जाएगा, इसलिए सामान्य वर्ग के बाकी बचे छात्रों को भुगतान के लिए वित्त विभाग की अनुमति के लिए पत्र भेजा गया है। वहीं समाज कल्याण निदेशालय के सूत्रों का कहना है कि छात्रवृत्ति और शुल्क प्रतिपूर्ति योजना में अन्य पिछड़ा वर्ग की मेरिट काफ़ी ऊंची गई है। देख पा रहे दोस्तों, इसलिए 190 करोड़ रुपए इसी मद में पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग को हस्तांतरित करने पर विचार किया जा रहा है। देखिए बताया जा रहा है कि अगर ऐसा हुआ तो सामान्य वर्ग के बाकी बचे एक सौ साठ वन पॉइंट साठ लाख छात्रों को योजना का लाभ नहीं मिल पाएगा। देख पा रहे दोस्तों, बताया जा रहा है कि सामान्य वर्ग के जो छात्र हैं, देखिए सामान्य वर्ग के बाकी 1.60 लाख जो बचे छात्र हैं जिनको नहीं मिला है उनको नहीं मिल पाएगा। और बताया जा रहा है 190 करोड़ रुपए दोस्तों वो भी रोक लगा दी है और विचार जो कर रही है दोस्तों वो अत्यंत पिछड़े वर्ग वालों पर दोस्तों विचार करिए देने की। उसके बाद देखिए दोस्तों बताया, बताया जा रहा है पेंडिंग डाटा क्लियर करने का कल अंतिम मौका है, ठीक है। जिनका जिनका दोस्तों अभी तक पेंडिंग डाटा बता रहा है कल अंतिम तिथि है, ठीक है। समाज कल्याण विभाग ने किन्हीं खामियों की वजह से छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति डाटा पेंडिंग रहने के मामले में विद्यार्थियों को एक और मौका दिया है। वे 4 मार्च तक संबंधित जिला समाज कल्याण विभाग अधिकारी के कार्यालय में अपने दस्तावेज जमा कर सकते हैं। उनका डाटा आगे बढ़ाने के लिए वेबसाइट को 4 मार्च की रात्रि 12 बजे तक खोल दिया जाएगा। दोस्तों देख पा रहे हैं इस तरीके से बहुत बड़ी न्यूज आ रही है सभी छात्र छात्राओं के लिए, चाहे वो ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो। बचे दोस्तों 190 करोड़ रुपए हैं, वो भी दोस्तों अभी वो की बोल रहे हैं नहीं देने के लिए, वो उन पर रोक लगा दिया गया है। देख पा रहे दोस्तों अनुमति भी मांगी, लेकिन दोस्तों अभी तक कोई क्लियर नहीं हो पाया है। और साथ ही साथ ये भी बताया है सामान्य पिछड़े वर्ग छात्र छात्राओं को स्कॉलरशिप नहीं देने की बात की है। अगर दोस्तों उन लोगों की दोगी तो बजट तो खत्म हो ही जाएगी, क्योंकि 190 करोड़ रुपया ही अभी बाकी है और स्टूडेंट कितना बाकी है, 1.7 लाख छात्रों को भुगतान करना अभी बाकी ही है और बहुतों को तो मिला भी नहीं है। दोस्तों ये थी एक छोटी सी न्यूज। आई होप ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल लगी है। तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों में व्हाट्सएप ग्रुपों में फटाफट फैला दीजिए ताकि उन लोगों।